रोतक फिप पुर्विसांसर दिपेंद्र हुड़ा ने बीजुपी पर सियासी हमला बोला दिपेंद्र हुड़ा ने S.Y.L के मुद्धे पर सरकार को गिटे हुए कहा कि S.Y.L को लेका सीम पास साल में पीम से नहीं मिल पाई और इस मुद्धे पर सीम कमजोर प्यारवी कर रह हैं साती उन्होंने आगे कहा कि सरकार की दक्षन हर्याना विरोधी सोच दिख रही है मनेटी एम्स को लेकर भी सरकार ने अधूरी घुशनाई की हैं दिपेंद्र हुड़ा ने बीजुपी को महंगाई को लेकर भी तंज कसा इतना ही नहीं साती ये भी कहा कि बीजुपी न 75 पार हो गया है कॉंग्रेस जल्दी नई रणीती बनाकर प्रदेश का नुगसान करने वाली सरकार से टक्कर लेकी आपको विता दे हैं दिपेंद्र हुड़ाने इस तरह है जमकर तंज कसा कहा कि बीजुपी 75 का अकड़ा भी पार कर चुकी है पेट्रोल डीजल के जो रेट्स हैं वो 55 के पार हो गए हैं तो वहीं कॉंग्रेस पार्टी के जूइत को लेकर आश्वस्त होते हुए दिखाई दिए कॉंग्रेस की जीत को लेकर उन्हेंने कहा क्याने वाले समय में कॉंग्रेस के वो से तयत रह के विकासात्मक कार भी पर भी बोलने हुए नजर आए उन्होंने कहा कि 5 साल में CM एक बार भी PM से मुलाकात नहीं कर पाए हैं देखा जवाई तो इस तरह वो विपक्ष पार्टियों पर लगतार हमलावर भी होते हुए दिखाई दिये SYL के मुद्दे को लेकर CM पर जब कर हमला भी बोला दिपेंद्र हुटा ने सरकार के कारेकाल को लेकर उनके कामकाच को लेकर इस तरह से निश्वाना साथते हुए निसराई दिपेंद्र हुटा झाल